Jai Hind दोस्तों, welcome to my channel Mech Auto. आज मैं आपको First Angel Projection और 3rd Angel Projection के बारे में बताने वाला हूँ। ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है working employees as well as student के लिए भी। मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपका 100% कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा और आपको इसके बाद इस टॉपिक पे कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस वीडियो में मैं कवर करने वाला हूँ what is first angle projection, what is third angle projection, कुछ थ्योरेटिकल पार्ट रहेगा स्टूडेंट के लिए और वर्किंग एम्प्लॉयज़ के लिए जो लोग इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर रहे हैं, और क्यों हम फर्स्ट एंगल और 3rd Angel Projection में ही ड्राइंग बनाते हैं। सो, ये आपको सब कुछ जानकारी दूंगा मैं इस वीडियो में, ठीक है। सो, यहाँ पे मैंने एक प्लेन लिया हुआ है, आप देख सकते हो वर्टिकल प्लेन और हॉरिजॉन्टल प्लेन है, और ये एक लाइन है बट आप इसको प्लेन एज्यूम करके चलो। और यहाँ पे मैंने एक ऑब्जेक्ट लिया हुआ है, ठीक है। सो, सबसे पहले क्या होता है, यहाँ पे हमने ना चार क्वाड्रेंट बना दिए, आप देख सकते हो first quadrant, second quadrant, third quadrant और फोर्थ क्वाड्रेंट, ठीक है। सो यहाँ पे क्या होता है, First Angel Projection में हमेशा ऑब्जेक्ट को हम कहाँ रखते हैं, फर्स्ट क्वाड्रेंट में रखते हैं। जिस भी क्वाड्रेंट की बात होती है दोस्तों, आप रट लो इसको, वो उसी क्वाड्रेंट में हम उस ऑब्जेक्ट को रखते हैं, ठीक है। सो हम बात करें First Angel Projection की, इसमें हमने ऑब्जेक्ट को कहाँ रखा, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। अब जो मेरा ऑब्जर्वर है, ये छोटा सा बच्चा, अब इस ऑब्जेक्ट को देखेगा, ठीक है। तो अब ये ऑब्जेक्ट को देखेगा तो इसकी इमेज कहाँ बनेगी, वर्टिकल प्लेन पे बनेगी। और ये टॉप व्यू मतलब ऊपर से देखेगा तो इसकी इमेज कहाँ बनेगी, हॉरिजॉन्टल प्लेन पे बनेगी। बस यही कंसेप्ट है, आप इस चीज़ को पकड़ के चलना, ठीक है। अब क्या है, अब ये जो इसका ऑब्जर्वर है और ये मेरा ऑब्जेक्ट है और ये मेरा प्लेन है। सो ऑब्जर्वर देख रहा है इसको, तो इसका फ्रंट व्यू कहाँ बना, वर्टिकल प्लेन पे, और टॉप व्यू कहाँ बना, हॉरिजॉन्टल प्लेन पे, ठीक है। अब चूंकि ड्राइंग एक पेपर की शीट होती है तो हमको एक शीट पे इसको ड्रॉ, जब ड्रॉ करेंगे, ठीक है, तो वो कैसे होगा, हम इसको इस हॉरिजॉन्टल प्लेन को 90 डिग्री रोटेट करेंगे। जब आप रोटेट करोगे तो फ्रंट व्यू तो मेरा वर्टिकल प्लेन पे रहेगा, बट टॉप व्यू कहाँ जाएगा मेरा, नीचे आ जाएगा दोस्तों, ठीक है, ठीक है, बिलो the horizontal plane, ठीक है। अब ऐसे ही थर्ड थर्ड Angel Projection की बात करते हैं। इसमें क्या होता है कि जो वर्टिकल प्लेन होता है ये, इसको हम कंसीडर करते हैं कि ये मेरा ट्रांसपेरेंट प्लेन है, मतलब इसके आर पार हम देख सकते हैं। तो जो मेन कंसेप्ट है कि इसमें क्या होता है कि ऑब्जर्वर और ऑब्जेक्ट के बीच में मेरा projection plane होता है, ठीक है। तो अब ये जो छोटा सा बच्चा है जब इसको देखेगा तो इसकी फ्रंट व्यू कहाँ बनेगी, हॉरिजॉन्टल पे, और टॉप से देख रहा है, ठीक है, टॉप व्यू कहाँ बना, इस यहाँ पे बना, ठीक है। अब इस हॉरिजॉन्टल प्लेन को मैंने 90 डिग्री रोटेट किया तो अब मेरा फ्रंट व्यू कहाँ आ गया, वर्टिकल पे, और टॉप व्यू कहाँ आ गया, हॉरिजॉन्टल पे, ठीक है दोस्तों। यही कंसेप्ट है और इसके आगे कुछ भी नहीं है। अब हम कवर करने वाले हैं। अब देखो जैसे ये सिंबल है, ठीक है, अब मैं आपको सिंबल के साथ बताता हूँ। अब मैंने यहाँ पे सिलेंडर ना लेके यहाँ पे कोन लिया होता तो इस बच्चा को यहाँ पे वर्टिकल प्लेन पे कोन दिखाई देता, ठीक है, और टॉप व्यू में सर्कल दिखाई देता, दो सर्कल। तो यहाँ पे First Angel Projection अब आपको बिल्कुल ही याद हो गया कि First Angel Projection जब भी रहेगा तो सबसे पहले यहाँ पे कोन रहेगा, ठीक है, फ्रंट व्यू में, और यहाँ पे टॉप व्यू इसका सर्कल हो गया। 3rd Angel Projection में पहले मेरा फ्रंट व्यू अब क्या हो गया, सर्कल, और ये कोन, ठीक है। सो अब QUESTION आता है what is first angle projection. So अब मैं थ्योरेटिकल पार्ट कवर करने वाला हूँ। So in first angle projection we keep the any object in the first quadrant. Second point है मेरा object placed between the observer and transparent projection plane. It means that object is positioned at the front of the vertical plane, top of the horizontal plane. Friends, यहाँ पे जो कुछ कीवर्ड है वो मैंने लिख दिया है। फ्रंट व्यू हमेशा वर्टिकल प्लेन पे बनेगा, टॉप व्यू हॉरिजॉन्टल प्लेन। ये कहाँ यूज होता है? ये यूज होता है First Angel Projection इंडिया में, यूरोप में एंड कनाडा में, ठीक है। अब आता है what is third angle projection. In third angle projection we keep the any object in third quadrant, ठीक है। Object place behind the projection plane, it means that object is placed behind the vertical plane and bottom of the horizontal plane, ठीक है। ये स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये एग्जाम में आ, आपको ऐसा आपको लिखने को भी आएगा, मतलब आप लिख सकते हो। सो यहाँ पे कुछ कीवर्ड है। फ्रंट व्यू हमेशा आपको दिखाई देगा हॉरिजॉन्टल प्लेन में, टॉप व्यू वर्टिकल प्लेन में। यूज कहाँ होता है ये? ऑस्ट्रेलिया एंड यूनाइटेड स्टेट में, ठीक है दोस्तों। अब जो मेन मेन QUESTION है कि why you use first angle and third angle projection in drawing. So इसका वेरी सिंपल आंसर है, because only in this two quadrant will get the both view, front view as well as top view after clockwise rotation of the horizontal plane. दोस्तों जो मैंने आपको वीडियोस के स्टार्टिंग में बताया था कि हमें उसको रोटेट करना है, क्यों? क्योंकि हमें उसको किसी सीट पे दिखाना है, ठीक है दोस्तों। Thanks for watching, please subscribe my channel Mech Auto. Thank you.